आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। पिछली वीडियो में हमने 30 डिग्री, 45 डिग्री और 60 डिग्री कोण के त्रिकोणमितीय अनुपात ज्ञात किए थे। इस वीडियो में हम राहुल के साथ शून्य डिग्री तथा 90 डिग्री के त्रिकोणमितीय अनुपातों यानी कि Trigonometric Ratios of 0 degree and 90 degree ज्ञात करेंगे। हम जानते हैं कि राहुल के पास एक समकोण त्रिभुज LMN है, जहां कोण L न्यून कोण है। मान लीजिए उसका माप थीटा है। यदि समकोण त्रिभुज LMN की सहायता से साइन थीटा, कॉस थीटा और tan थीटा का मान प्राप्त करें तो हमें साइन थीटा का मान mn बटा ln, कॉस थीटा का मान lm बटा ln और tan थीटा का मान mn बटा lm प्राप्त होता है। परंतु यदि हम समकोण त्रिभुज LMN के थीटा कोण को धीरे धीरे कम करते हैं तो देखते हैं कि इसके साथ साथ भुजा MN की लंबाई भी कम होती जाती है और अंत में देखते हैं कि बिंदु N बिंदु M के इतने नजदीक आ जाता है कि थीटा कोण का मान शून्य डिग्री के नजदीक होता है। तब भुजा LN की लंबाई उतनी ही रह जाती है जितनी की भुजा LM की है। तो क्या आप बता सकते हैं इस स्थिति में साइन शून्य डिग्री, कॉस शून्य डिग्री और tan शून्य डिग्री के मान क्या होंगे? शाबाश! उपर्युक्त स्थिति से हम देख सकते हैं कि भुजा MN का मान शून्य और भुजा LN बराबर होगी भुजा LM के। अतः समीकरण एक की सहायता से हम कह सकते हैं कि साइन शून्य डिग्री, कॉस शून्य डिग्री और tan शून्य डिग्री के त्रिकोणमितीय अनुपातों के मान क्रमशः शून्य, एक और शून्य हैं। यदि बात करें कॉसेक शून्य डिग्री के मान की, तो उपर्युक्त स्थिति के अनुसार इसका मान अपरिभाषित यानी नॉट डिफाइंड प्राप्त होता है, क्योंकि किसी संख्या में शून्य का भाग देने पर उसका मान अपरिभाषित प्राप्त होता है। इसी प्रकार कॉट शून्य डिग्री का मान भी अपरिभाषित होगा तथा सेक शून्य डिग्री का मान एक प्राप्त होता है।
परंतु अभी तो हमें 90 डिग्री के त्रिकोणमितीय अनुपात के बारे में भी जानना है। तो चलिए उपर्युक्त समकोण त्रिभुज LMN पर ही चर्चा करते हैं। जैसा कि हमने उपर्युक्त स्थिति में कॉट थीटा के मान को कम किया था, उसी तरह यहाँ कोण थीटा को तब तक बढ़ाते हैं जब तक कि कोण थीटा का मान 90 डिग्री के बराबर नहीं हो जाता है। अर्थात कोण थीटा जैसे जैसे बड़ा होता है वैसे वैसे कोण n छोटा होता जाता है, यानी भुजा LM की लंबाई कम होती जाती है। और अंत में हम देखते हैं कि बिंदु L बिंदु M के इतने नजदीक आ जाता है कि कोण थीटा का मान 90 डिग्री के बहुत पास होता है। उसी समय कोण n का मान भी लगभग शून्य डिग्री होता है, जहां भुजा LN भुजा MN के लगभग संपाती यानी ऑलमोस्ट कोइंसाइड करती हैं। इस स्थिति में हम कह सकते हैं कि भुजा LM की लंबाई लगभग शून्य होगी। अतः त्रिकोणमितीय अनुपात ज्ञात करने के लिए साइन 90 डिग्री और कॉस 90 डिग्री के मान क्रमशः एक और शून्य प्राप्त होते हैं, परंतु tan 90 degree अपरिभाषित होता है। इसी प्रकार यदि बात करें कॉसेक, सेक और कॉट 90 डिग्री के मानों की, तो कॉसेक और कॉट 90 डिग्री के मान एक और शून्य तथा सेक 90 डिग्री अपरिभाषित होता है। चलिए अब तक के सभी न्यून कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपातों के मानों को एक सारणी द्वारा प्रदर्शित करते हैं। आज हमने इस वीडियो में शून्य और 90 डिग्री के त्रिकोणमितीय अनुपातों पर चर्चा की। अगली वीडियो में हम त्रिकोणमितीय अनुपात पर आधारित कुछ दिलचस्प उदाहरण देखेंगे।